नमस्ते दोस्तों, Astro Raghav चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बता रहे हैं सावन महीने की गजानन संकटी चतुर्थी व्रत 16 जुलाई को है या 17 जुलाई को है, चंद्रोदय का समय क्या रहेगा। और आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। शुक्ल पक्ष की गणेश चतुर्थी को यह व्रत रखा जाता है। गणेश जी को समर्पित है। गणेश जी भगवान शिव जी के पुत्र हैं, जिस कारण सावन महीने में पड़ने वाली संकटी चतुर्थी बहुत ही खास होती है। इसे गजानन संकटी भी कहते हैं। और इस बार सावन संकष्टी चतुर्थी 16 जुलाई दिन शनिवार को आ रही है। मान्यता यही है कि विघ्नहर्ता गौरी पुत्र भगवान श्री गणेश जी की उपासना करने से सभी प्रकार के शारीरिक मानसिक कष्टों से छुटकारा मिल जाता है। आज हम आपको सावन महीने में 2022 संकटी चतुर्थी व्रत विधि, पूजा विधि और इस जो है दिन किए जाने वाले उपाय के बारे हम बताएंगे। आज आप हमारे चैनल को देखिए। साल 2022 में सावन का महीना गजानन संकटी चतुर्थी व्रत 16 जुलाई दिन शनिवार को होगा। चतुर्थी तिथि आरंभ हो जाएगी 16 जुलाई दोपहर एक बज के सत्ताईस मिनट पर। चतुर्थी तिथि समाप्त होगी 17 जुलाई प्रातः दस बज के उनचास मिनट पर और चंद्रोदय का समय रहेगा 16 जुलाई को रात्रि में नौ बज के बाईस मिनट पर। संकटी चतुर्थी के दिन व्रती को चाहिए कि प्रातःकाल उठ करके स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके संकल्प लें, सूर्य देव को जल अर्पित करें और चतुर्थी के दिन दोपहर के समय में पूजा का विधान रहता है। इसीलिए गौरी पूजा के शुभ मुहूर्त में ही पूजा स्थल को गंगा गंगा जल से पवित्र करके वहां पर गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कीजिए। इसके बाद प्रतिमा का गंगा जल मिले जल से अभिषेक कर उन्हें चंदन का तिलक लगाइए, पीले वस्त्र चढ़ाइए और इस प्रकार से भगवान गणेश जी की पूजा कीजिए। पूजा में गणेश जी को धूप, दीप, कपूर, अक्षत और उनका प्रिय दूर्वा भी अर्पित कीजिए। इसके बाद में लड्डू मोदक का भोग लगाइए और अब उन मंत्रों का जाप करके चतुर्थी व्रत की कथा पढ़ें या सुनें। अंत में गणेश जी की संपूर्ण शिव परिवार की आरती करें। दिन भर फलाहार करते हुए रात्रि में चंद्रोदय के समय चंद्रमा को जल का अर्घ दे करके उसका आशीर्वाद ग्रहण करें। व्रत की विधि से जो है करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार गणेश जी को सभी देवों में पूज्य माना जाता है। मान्यता यही है कि संकटी चतुर्थी के दिन गणेश जी की आराधना करने से, सच्चे मन से पूजा करने से, नियम को कर लेने से उपाय किए जाएं तो गणेश जी प्रसन्न हो जाते हैं। व्यक्ति को सुख समृद्धि, बल, बुद्धि, विद्या वरदान देते हैं। तो आइए जान लेते हैं कि सावन संकटी के दिन कौन से उपाय करना सबसे ज़्यादा शुभ होता है। सावन के महीने में गणेश जी का हरी दूर्वा से 11 या 21 गांठ हल्दी चढ़ाएं, उनकी कृपा सदैव ही बनी रहती है।
व्यक्ति के सारे विघ्न दूर हो जाते हैं। सावन का महीना भगवान शंकर को समर्पित रहता है, इसीलिए आज के दिन भोलेनाथ का पंचामृत से अभिषेक करके संपूर्ण शिव परिवार की पूजा करें। इससे गणेश जी के साथ भोलेनाथ जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस बार सावन संकट ही शनिवार को है, इसीलिए गणेश जी के साथ हनुमान जी की भी पूजा करें और पूजा में गणेश जी को, हनुमान जी को लाल सिंदूर चढ़ाना चाहिए। लाल सिंदूर चढ़ाना कभी भी नहीं भूलें, क्योंकि भगवान को जो है सिंदूर बहुत ही प्रिय है। संकष्टी चतुर्थी के दिन पूजा के समय गणेश जी के मंत्रों से गणेश जी का चालीसा का पाठ करने से मनोकामना पूरी होती है। शमी का पौधा भगवान गणेश और भगवान शिव दोनों को प्रिय है, इसीलिए मान्यता यही है अगर कोई जातक सावन के महीने में गणेश भगवान और शिव पार्वती को शमी के फूल अर्पित कर देता है तो इससे अगर कोई जो पूजा कर लेता है उस व्यक्ति के घर में धन धान की कोई कमी नहीं रहती है। गणेश जी की पूजा के समय थोड़े से भीगे हुए अक्षत उन्हें चढ़ाने चाहिए, इससे गणेश जी प्रसन्न हो जाते हैं, अपने भक्तों को मन वांछित फल देते हैं, आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार से अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।